नमस्कार बच्चों, आप सभी को नारायणा लाइव क्लासेस में आपका स्वागत है। आज का विषय है अनोखा उपहार। इस विषय पर हम इससे पहले भी कुछ अभ्यास किए हैं और यहाँ पर आज एक नया अभ्यास लाया हूँ बेटा, सही शब्द चुनकर वाक्य पूरे करो। क्या बेटा, फिर से देखिए, सही शब्द चुनकर वाक्य पूरे करो। या नीचे यहाँ पर हमें कुछ हिंट्स दिए बेटा। क्या है? उपहार, बिस्तर, फूल पत्ते, अनोखा। इनकी सहायता से हम ये नीचे चार वाक्य दिए हैं और उनमें रिक्त स्थान है, उनकी पूर्ति करनी चाहिए। ठीक है बेटा, आप तो अनोखा उपहार के बारे में पढ़ चुके हैं। आ, उसमें जो बच्चा है अपने दोस्त के बारे में सोचता रहता है, उनके जन्मदिन के बारे में, है ना, याद है ना बेटा? हाँ, उसी के बारे में मैं यहाँ पर थोड़ा सा छोटा अभ्यास दिया है। क्या है? अनुपम, बच्चे का नाम क्या है? अनुपम। अनुपम डैश पर लेट गया। वह पाठशाला से आते ही थोड़ा उदास होकर क्या करता है? अनुपम डैश पर लेट गया। कहाँ? उपहार, बिस्तर, फूल पत्ते, अनोखा। कहाँ पर लेट गया? वेरी गुड, बिस्तर। देखिए बेटा, बिस्तर। अनुपम बिस्तर पर लेट गया। और यहाँ पर सब दोस्त उसे कीमती डैश देंगे। वह क्यों उदास है? क्यों उदास है? यानी उनके दोस्तों ने क्या कहा? वे उनके दोस्त के बारे में बहुत सारे अच्छे अच्छे कीमती उपहार, वेरी गुड, यानी गिफ्ट। हम बर्थडे में गिफ्ट देते हैं ना बेटा, उसे कहते हैं हिंदी में उपहार। यानी सब दोस्त उसे कीमती उपहार देंगे। यानी ये समझता है कि सभी अच्छे अच्छे उपहार देंगे। तो माँ ने नए गमले पर डैश बनाए। हम पढ़े हैं ना, वो उसे उदास देखकर उनकी माँ उनके लिए एक अच्छा सा तोहफा बनाते देती है। तो उसी पर क्या करती है माँ? उस गमले पर क्या बनाती है? शाबाश, फूल पत्ते। क्या बनाती है? फूल पत्ते। हम जो डेकोरेशन करते हैं ना बेटा, उसी तरह से उस गमले पर फूल पत्ते बनाती है। माँ ने नए गमले पर फूल पत्ते बनाए। ठीक है बेटा। और यहाँ ऐसा डैश उपहार तो किसी ने नहीं दिया। यानी वहां पर उस पार्टी में जाने के बाद क्या होता है, सभी बहुत सारी चीजें दिए हैं, लेकिन ये कैसा उपहार है? साधारण उपहार नहीं है। कैसा है? अनोखा। क्या है? अनोखा।
ठीक है बेटा, यानी यहाँ पर उनका जो उपहार है अनोखा उपहार है। हमारा जो विषय का जो शीर्षक भी, टाइटल भी क्या है बेटा? अनोखा उपहार। समझ में आया ना? मैं समझता हूँ कि आपको यह जो विषय है, जो असाइनमेंट है, ठीक तरह से समझ में आए। धन्यवाद बच्चों।